नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। साथियों, reet परीक्षा 2022 जो कि पात्रता परीक्षा है उसके लिए, और उसके बाद में जो थर्ड ग्रेड का मुख्य एग्जाम होगा, मुख्य परीक्षा जो होगी उसके लिए, साथ ही second grade, first grade, UP TET, MP TET, C TET इत्यादि के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण शिक्षण विधियों का पेपर लेकर आया हूं। पेपर नंबर है आज आपके 18 है। बेस्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सर्वोत्तम वस्तुनिष्ठ प्रश्न आप कह सकते हो साथियों। तो मैं PN LODHA वापस एक बार पुनः सभी का स्वागत करता हूं। वीडियो को शुरू करते हैं, एक एक प्रश्न को देखेंगे साथियों और व्याख्यात्मक रूप से एक एक प्रश्न को हल करने वाले हैं। तो चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। आपके प्रश्न संख्या 1 है, ब्लूम के थ्री एच में सम्मिलित नहीं है, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक और स्वास्थ्य। देखिए ब्लूम ने थ्री एच बताया था। थ्री एच, थ्री एच का मतलब होता है एक आपके हेड होता है, एक आपके हार्ट होता है, हार्ट, और एक आपके हैंड होता है। तो ये थ्री एच का मतलब निकलता है। हेड का संबंध हमारे मस्तिष्क से है, मतलब ज्ञान से है। फिर हार्ट का संबंध हमारे हृदय से है, मतलब भावों से है। फिर हैंड का मतलब हमारे हाथों से है, जिससे हम क्रिया करते हैं। तो ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीनों ही चीजें बताई है इन्होंने, लेकिन स्वास्थ्य इन्होंने हेल्थ जो है वो नहीं बताया है साथियों। ठीक है, तो विकल्प नंबर आपका जो 4 है ये आपका पहले प्रश्न में बिल्कुल सही रहेगा। ब्लूम के थ्री एच में ज्ञान, भाव और क्रिया तो है, लेकिन स्वास्थ्य नहीं है। नेक्स्ट दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो आपके प्रश्न संख्या 2, ये देखिए, अध्यापक दैनिक पाठ योजनाओं का निर्माण करता है। दैनिक पाठ योजनाएं जो अध्यापक के द्वारा बनाई जाती है तो वो पाठ को समझाने के लिए बनाता है, पाठ को व्यवस्थित करने के लिए बनाता है, निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए बनाता है, या बालक में कौशलों के विकास के लिए बनाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रश्न है। तो बताइए प्रश्न संख्या 2 में सही उत्तर कौन सा रहेगा। साथियों, अध्यापक के द्वारा जो दैनिक पाठ योजनाओं का निर्माण किया जाता है वो आपको हो सकता है चारों ही विकल्प सही लगे, लेकिन इसका जो सही विकल्प, अ, उत्तर है वो रहेगा निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए। ये सबसे बेस्ट आंसर है साथियों इस प्रश्न का। जो निर्धारित उद्देश्य अध्यापक के द्वारा रखे जाते हैं पाठ को पढ़ाने से पूर्व, साथियों उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए ही अध्यापक के द्वारा दैनिक पाठ योजनाओं का निर्माण किया जाता है। तो थर्ड विकल्प दूसरे प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 3 पे आते हैं।
निम्न में से प्रक्षेपी सामग्री कौन सी है? माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप, मैग्नेटिक बोर्ड और एपिडाइस्कोप। तो यहाँ पर देखिएगा, आपको प्रक्षेपी सामग्री बतानी है कि कौन सी सामग्री यहाँ पर प्रक्षेपी है। साथियों, प्रक्षेपी और अप्रक्षेपी सामग्री में आपको अंतर होना, याद होना चाहिए। तो देखो, जो मैग्नेटिक बोर्ड है, जो माइक्रोस्कोप है, जो टेलीस्कोप है, ये अप्रक्षेपी सामग्रियों में आता है और जो एपिडाइस्कोप है ये आपके प्रक्षेपी सामग्री के अंतर्गत आ जाता है, एपिडाइस्कोप। विकल्प नंबर आपका जो चार है प्रश्न संख्या तीन में बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या चार पे आते हैं। तो चलिए चौथा प्रश्न देखेंगे। ये है आपके चौथा प्रश्न, क्या पूछ रहा है? प्रस्तावना के प्रथम चार प्रश्न आधारित होते हैं, प्रत्ययस्मरण पर आधारित होते हैं, प्रत्याभिज्ञान पर आधारित होते हैं, अभिवृत्ति पर आधारित होते हैं और अनुप्रयोग पर आधारित होते हैं। तो प्रश्न संख्या चार को अच्छी तरह से देख लीजिएगा और सही विकल्प का चुनाव कीजिएगा। देखो, जो दैनिक पाठ योजना बनाई जाती है उसमें प्रस्तावना का एक सोपान होता है। तो जो प्रस्तावना का सोपान होता है इसमें साथियों जो लगभग पांच प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं, चार से पांच प्रश्न। तो पांच प्रश्न हैं, उसमें प्रथम जो चार प्रश्न होते हैं वो किस पर आधारित होते हैं? प्रत्ययस्मरण पर आधारित होते हैं। और सबसे अंत में जो प्रश्न पूछा जाता है वो समस्यात्मक प्रश्न पूछा जाता है। जो समस्यात्मक प्रश्न पूछा जाएगा वो ही आपका प्रकरण रहता है। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रस्तावना के प्रश्न होते हैं। विकल्प एक आपके प्रश्न संख्या चार में बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच पे आएंगे। तो क्या पूछ रहा है प्रश्न संख्या पांच, लिकर्ट की संचय मापनी का प्रयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? संज्ञान मापन हेतु किया जाएगा, अभिवृत्ति मापन हेतु किया जाएगा, नैतिकता मापन हेतु किया जाएगा या कौशल मापन हेतु किया जाएगा। तो देखो, लिकर्ट की जो संचय मापनी है साथियों, इसके द्वारा किसका मापन किया जाता है? अभिवृत्ति का मापन किया जाता है। किसका? अभिवृत्ति का मापन किया जाता है। सेकंड विकल्प आपके पांचवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए छठा प्रश्न देखेंगे, आपके प्रश्न नंबर छह, छात्रों की उपलब्धि ज्ञात करने हेतु उपलब्धि परीक्षण कितने प्रकार के बनाए जा सकते हैं? चार प्रकार से बना सकते हो, तीन प्रकार से बना सकते हो, दो प्रकार से बना सकते हो और पांच प्रकार से बना सकते हो। तो साथियों, अगर आपको उपलब्धि ज्ञात करना है और आप उपलब्धि परीक्षण का निर्माण कर रहे हो तो उपलब्धि परीक्षण का निर्माण आप दो प्रकार से कर सकते हो। एक तो व्यक्तिगत उपलब्धि परीक्षण हो सकता है और एक आपके सामूहिक उपलब्धि परीक्षण हो सकता है। तो विकल्प नंबर जो तीन है आपके प्रश्न संख्या छह में, यही आपका सही उत्तर रहेगा। क्लियर है ये भी सभी के। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या सात।
तो साथियों प्रश्न संख्या सात है, दैनिक पाठ योजनाओं का निर्माण किस शिक्षण सूत्र पर आधारित होता है? ज्ञात से अज्ञात की ओर, अज्ञात से ज्ञात की ओर, अंश से पूर्ण की ओर और पूर्ण से अंश की ओर। देखिए प्रश्न संख्या सात बहुत ही अच्छा प्रश्न है और एग्जाम में आने की पूरी संभावना है कि ऐसे प्रश्न ही आपसे पूछे जाएंगे। तो जो दैनिक पाठ योजनाओं का निर्माण किया जाता है वो उसका जो शिक्षण सूत्र है साथियों वो है पूर्ण से अंश की ओर। और ये जो पूर्ण से अंश की ओर शिक्षण सूत्र है ये गेस्टाल्टवादियों की देन है। किनकी देन है? गेस्टाल्टवादियों की देन है ये शिक्षण सूत्र। देखिए पूर्ण से अंश की ओर क्या होता है कि जो विषय वस्तु है वो एक बार पूरी बच्चों के सामने प्रस्तुत की जाए और फिर उसको छोटे-छोटे भागों में बांट करके सिखाया जाए। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या सात में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं। आपके आठवां प्रश्न है, सतत व व्यापक मूल्यांकन का प्रकार नहीं है। रचनात्मक मूल्यांकन, योगात्मक मूल्यांकन, व्यापक मूल्यांकन और इनमें से कोई नहीं। तो आठवें प्रश्न में यहाँ पर जो चौथा विकल्प है इसको तो आप हटा दीजिए। रचनात्मक मूल्यांकन, योगात्मक मूल्यांकन, ये जो दोनों ही प्रकार है ये सीसीई के प्रकार के अंतर्गत आते हैं। सीसीई कितने प्रकार का होता है? एक तो रचनात्मक और एक योगात्मक। साथियों जो व्यापक मूल्यांकन तीसरा दे रखा है ये सीसीई के प्रकारों में शामिल नहीं होता है। तो विकल्प नंबर आपका जो तीन है प्रश्न संख्या आठ में वो बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या नौ को देखेंगे तो बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। क्या पूछा जा रहा है नौवें प्रश्न में? व्यक्ति की वह अनुक्रियाएं जिनसे यह ज्ञात होता है कि उसने अब तक क्या सीखा है कहलाता है। लक्षण कहेंगे उसे, योग्यताएं कहेंगे, अभियोग्यताएं कहेंगे या निष्पत्ति कहेंगे। तो आपके नौवें प्रश्न का सही उत्तर कौन सा रहेगा? अच्छी तरह से प्रश्न को देख लीजिए साथियों। क्या पूछ रहे हैं प्रश्न कि जो अनुक्रियाएं व्यक्ति द्वारा की जाती है जिनसे ये ज्ञात हो कि उसने अब तक क्या सीखा है, तो इसको हम निष्पत्ति परीक्षण या निष्पत्ति के नाम से जानते हैं। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या नौ में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं। तो आपके दसवां प्रश्न, एक प्रश्न पत्र केवल एक ही पाठ से बनाया गया तो उसमें मूल्यांकन की कौन सी विकृति है? व्यवहारिकता है, व्यापकता, मानकता और विभेदकता। यहाँ पर मूल्यांकन की जो विकृति की बात की जा रही है कि मूल्यांकन में कौन सी चीज की कमी है, तो देखो कोई भी प्रश्न पत्र यदि संपूर्ण विषय वस्तु से न बना करके किसी एक से ही बना दी जाती है तो फिर हम उसको क्या कहा जा, क्या कहेंगे साथियों कि उसमें क्यों उसमें वहां पर व्यापकता की कमी रहेगी। किसकी कमी रहेगी? व्यापक व्यापकता की, क्योंकि प्रश्न पत्र का निर्माण संपूर्ण पाठ्यक्रम से किया जाना चाहिए, न कि किसी एक ही पाठ से। अतः दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 10 में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 11 पे आते हैं। तो प्रश्न नंबर 11, हिंदी शिक्षण का उद्देश्य है, बोधात्मक उद्देश्य है, ज्ञानात्मक उद्देश्य है, रचनात्मक उद्देश्य है और इनमें से सभी। तो आपको हिंदी शिक्षण के उद्देश्य बताने हैं कि भाई कौन सा विकल्प आपका सही है। देखो, हिंदी शिक्षण के उद्देश्यों में बोधात्मक उद्देश्य को भी सम्मिलित किया जाता है। बोधात्मक को आप अवबोधात्मक उद्देश्य भी कह सकते हो, ज्ञानात्मक उद्देश्य भी आप इसमें में शामिल करते हो, रचनात्मक उद्देश्य भी इसी में शामिल करते हो। अर्थात तो जो चौथा विकल्प है इनमें से सभी वाला, वो बिल्कुल आपके प्रश्न संख्या 11 में सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट बारहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछ रहे हैं बारहवां प्रश्न? निबंधात्मक परीक्षा की अपेक्षा कौन सी परीक्षा उपयोगी है? साक्षात्कार परीक्षा, मौखिक परीक्षा, वस्तुनिष्ठ परीक्षा और लिखित परीक्षा। तो साथियों, निबंधात्मक परीक्षा की अगर हम बात करें तो 2-3 पेज में इसके उत्तर देने होते हैं आपको। एक निश्चित सीमा होती है, मतलब लगभग 500 इतने शब्द लगभग आसपास होते हैं निबंधात्मक प्रश्न में। अब इसमें क्या होता है कि बालक खुद के विचारों को खुलकर अभिव्यक्त तो कर देता है, लेकिन जो चेक करने वाला होता है, जांचने वाला होता है साथियों, वो अपने हिसाब से नंबर देता है। तो इसलिए निबंधात्मक परीक्षा की अपेक्षा वस्तुनिष्ठ परीक्षा को ज़्यादा बेहतर माना जाता है, क्योंकि वस्तुनिष्ठ परीक्षा में यहाँ पर खुद के हिसाब से नंबर नहीं दिए जाते हैं, या तो आपको बिल्कुल भी नंबर नहीं मिलेंगे या फिर आपको पूरा नंबर मिलेगा। ठीक है, इस प्रकार से इसका काम होता है। तो तीसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 12 में सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 13 की ओर बढ़ते हैं। तो तेरहवां प्रश्न, प्रश्न संख्या 13 है, स्वाध्याय प्रणाली के सोपान है नियोजन, क्रियान्वयन, मूल्यांकन और इनमें से सभी। तो साथियों, स्वाध्याय प्रणाली के सोपानों के अंतर्गत नियोजन भी किया जाता है, मतलब योजना बनाई जाती है, क्रियान्वयन किया जाता है, उसका मतलब उस योजना को धरातल पर लागू किया जाता है और फिर अंत में उसका मूल्यांकन भी किया जाता है। तो ये सारी चीजें स्वाध्याय प्रणाली के सोपानों में आती है। अतः आपके जो चौथा विकल्प है इनमें से सभी वाला, ये प्रश्न संख्या 13 का सही उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 14 पे आते हैं। हिंदी भाषा में प्रथम कौशल कौन सा है? पठन, लेखन, श्रवण और वाचन। तो साथियों, जो चार कौशल होते हैं भाषाई कौशल, सबसे पहला कौशल कौन सा होता है साथियों? श्रवण होता है। श्रवण के बाद में कौन सा होता है? वाचन होता है। वाचन के बाद कौन सा होता है? पठन होता है। और पठन के बाद में सबसे अंत में कौन होता है? लेखन होता है। तो यहाँ पर अगर यूँ पूछे कि सबसे बाद में कौन सा कौशल आता है तो लेखन आपका उत्तर होगा, और सबसे पहले कौन सा कौशल आता है तो श्रवण आपका उत्तर होगा। तो यहाँ प्रथम कौशल कौन सा है? श्रवण है, दूसरा वाचन, तीसरा पठन, चौथा लेखन। तो फिर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो 3 है प्रश्न संख्या 14 में, यही सही उत्तर रहेगा साथियों।
नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर। तो आपके पंद्रहवा प्रश्न है, शिक्षण होता है संश्लेषण से विश्लेषण की ओर होता है, कठिन से कठिन की ओर होता है, सरल से कठिन की ओर होता है और तर्क से मनोविज्ञान की ओर होता है। तो साथियों, शिक्षण यहाँ पर दिए गए शिक्षण सूत्रों के अनुसार कौन से तरीके से होता है, आपको प्रश्न संख्या पंद्रह में ये बताना है। तो देखो, पंद्रहवें प्रश्न का जो आपके सही उत्तर रहेगा, शिक्षण सरल से कठिन की ओर होता है। बच्चों को पहले सरल चीजें सिखाई जाती है, फिर धीरे-धीरे कठिनता की तरफ बढ़ा जाता है, धीरे-धीरे किधर, कठिनता की तरफ। तो विकल्प नंबर आपके जो तीन है प्रश्न संख्या पंद्रह में, यही सही उत्तर है। नेक्स्ट ये प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न है आपके, शिक्षण के श्रव्य साधन कौन सा नहीं है। तो देखो, शिक्षण का श्रव्य साधन जो नहीं है वो आपको बताना है। मतलब तीन विकल्पों में शिक्षण के श्रव्य साधन मिलेंगे आपको, आकाशवाणी, मानचित्र, ग्रामोफोन और टेप रिकॉर्डर। साथियों, यहाँ पर आकाशवाणी ये हम सुनते हैं तो श्रव्य है, ग्रामोफोन ये भी श्रव्य है, टेप रिकॉर्डर जिसमें रिकॉर्ड किया जाता है ये भी श्रव्य है। लेकिन साथियों जो मानचित्र है ये श्रव्य साधन नहीं है, बल्कि मानचित्र कैसा साधन माना जाता है, मानचित्र को दृश्य साधन माना जाता है। मतलब प्रश्न संख्या सोलह में आपके सेकंड विकल्प सही रहेगा। क्लियर है ये भी सभी के। अगर कोई डाउट हो तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट आप कर सकते हो। देखिए, शिक्षण विधियों की टेस्ट सीरीज के साथ में आपको इस चैनल पर बिल्कुल ही निशुल्क मनोविज्ञान की टेस्ट सीरीज मिलेगी, हिंदी की टेस्ट सीरीज मिलेगी, मैथ्स की संपूर्ण कला से मिलेगी, मेन एग्जाम और पात्रता परीक्षा दोनों के लिए है ये चीजें। और इसी के साथ में आपको राजस्थान जीके कक्षा छः से दस तक की ऑथेंटिक किताबें जो है एनसीईआरटी और आरबीएससी की, वहां से आप राजस्थान जीके पढ़ोगे साथियों। तो अभी राजस्थान जीके की भी दस बारह क्लासें हो चुकी है, तो आपने अगर वो नहीं देखी है तो चैनल पे जाकर के देख सकते हो। प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ते हैं। यहाँ सेकंड विकल्प सही है। सत्रहवां प्रश्न क्या है साथियों? प्रश्न संख्या सत्रह है, अध्यापक का अभिन्न मित्र है। श्यामपट्ट, चार्ट, पाठ्य पुस्तक यहाँ पर आप मान सकते हो और मानचित्र। तो इनमें से अध्यापक का अभिन्न मित्र किसको कहा जाता है? प्रश्न संख्या सत्रह में आपके सही उत्तर है श्यामपट्ट को अध्यापक का अभिन्न मित्र कहा जाता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है साथियों प्रश्न संख्या सत्रह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या अट्ठारह पे आएंगे। तो अठारहवां प्रश्न है, लिखित परीक्षा के प्रश्न होते हैं निबंधात्मक होते हैं, लघुत्तरात्मक होते हैं, वस्तुनिष्ठ होते हैं और इनमें से सभी। तो लिखित परीक्षा के जो प्रश्न होते हैं साथियों, देखो वस्तुनिष्ठ प्रकार से भी लिखित परीक्षा हो सकती है, लघुत्तरात्मक प्रकार से भी लिखित परीक्षा हो सकती है और निबंधात्मक प्रकार से भी लिखित परीक्षा हो सकती है। अर्थात लिखित परीक्षा के जो प्रश्न हैं वो इनमें से सभी वाले रहेंगे। तो चौथा विकल्प जो है आपके प्रश्न संख्या अट्ठारह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर बढ़ेंगे तो आपके उन्नीसवां प्रश्न, लेखन कला का अत्यधिक महत्व है, मंच पर अत्यधिक महत्व है, नाट्य स्थल पर अत्यधिक महत्व है, घर पर अत्यधिक महत्व है और विद्यालय में अत्यधिक महत्व है। तो जो लेखन कला है साथियों, नाट्य स्थल पर लेखन कला का क्या काम, तो यह आपका उत्तर नहीं होगा। मंच पर भी नहीं है, ना ही घर पर है, बल्कि लेखन कला का अत्यधिक महत्व दिए गए विकल्पों में से विद्यालय में है। मतलब चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 19 में सही है। और यहाँ तक भी किसी को कोई डाउट हो किसी भी प्रश्न पे तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, कोई त्रुटि नजर आती है तो आपको। देखो बीसवां प्रश्न देख लेते हैं, क्या पूछ रहा है। परंपरागत सहायक उपकरण है दूरदर्शन, पाठ्यपुस्तक, चलचित्र और आकाशवाणी। साथियों परंपरागत सहायक उपकरणों के अंतर्गत दो चीजें आती है, एक तो आपके श्यामपट्ट है परंपरागत सहायक उपकरणों में आ जाता है और एक आपके पाठ्य पुस्तक परंपरागत सहायक उपकरणों में आ जाती है। तो यहाँ पर श्यामपट्ट नहीं दे रखा है, अर्थात जो पाठ्य पुस्तक वाला दूसरा विकल्प है ये परंपरागत सहायक उपकरण है। आकाशवाणी, चलचित्र, दूरदर्शन ये तो आधुनिक परंपरा आधुनिक सहायक उपकरणों में आते हैं। यहाँ पे सेकंड विकल्प आपके प्रश्न संख्या 20 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 21 की ओर बढ़ेंगे तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर 21 को। उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में अंतर होता है, उद्देश्य का, प्रकृति का, कठिनाई स्तर का और इनमें से कोई भी नहीं। तो देखो आपको एग्जाम में इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प को तो सही करना ही नहीं है, क्योंकि आप यूं मानो 100 में से 99 प्रश्नों में ये आंसर आपका नहीं रहेगा। 100 में से 99 प्रश्नों में अगर है कि इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, तो उस आप विकल्प को आप हटा ही दो, यूं मान लो साथियों आप। तो देखो उपलब्धि परीक्षण की बात करें तो उपलब्धि या निष्पत्ति परीक्षण में यह देखा जाता है कि बालक ने कितना ज्ञान अर्जित किया है, जबकि नैदानिक परीक्षण में यह देखा जाता है कि बालक सीखने के कौन से क्षेत्र में त्रुटियां कर रहा है, कहां कहां उसकी कमियां हैं। तो दोनों का उद्देश्य अलग-अलग होता है साथियों। अतः उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में उद्देश्य का अंतर होगा। विकल्प एक आपके प्रश्न संख्या 21 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 22 की ओर बढ़ेंगे तो 22वां प्रश्न, योजना विधि का सिद्धांत नहीं है, क्रियाशीलता का सिद्धांत, मनोरंजन का सिद्धांत, उपयोगिता का सिद्धांत और प्रयोजन का सिद्धांत। तो साथियों योजना विधि के सिद्धांतों की अगर हम बात करें तो योजना विधि में प्रयोजन का भी सिद्धांत होता है। प्रयोजन मतलब क्या, आखिर उद्देश्य क्या है योजना विधि बनाने का, तो ये भी है। उपयोगिता का सिद्धांत भी होता है। क्रियाशीलता मतलब बच्चे करके सीखते हैं, लेकिन ये जो दूसरा सिद्धांत दे रखा है मनोरंजन का सिद्धांत, ये योजना विधि के सिद्धांतों में नहीं आता है। तो यहाँ पर 22वें प्रश्न में सेकंड विकल्प आपके बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 23 की ओर। तो चलिए 23वां प्रश्न। साथियों अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और एक शेयर जरूर करिएगा वीडियो को। शिक्षक प्रधान शिक्षण विधि है प्रयोजना विधि, व्याख्या विधि, प्रयोगशाला विधि और पर्यवेक्षित अध्ययन विधि। तो साथियों परियोजना विधि यहाँ पर छात्र केंद्रित विधि है, प्रयोगशाला विधि भी छात्र केंद्रित विधि है, पर्यवेक्षित अध्ययन विधि भी छात्र केंद्रित विधि है, लेकिन जो व्याख्यान विधि है ये छात्र केंद्रित नहीं है, बल्कि ये शिक्षक केंद्रित विधि है। कैसी है? शिक्षक केंद्रित विधि। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न संख्या 23, तेईसवें में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 24 की ओर। तो चौबीसवां प्रश्न, प्रक्षेपी साधन है, प्रेक्षेपी नहीं प्रक्षेपी, ठीक है, थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हुई है। प्रक्षेपी साधन है, मानचित्र प्रक्षेपी साधन है, जादुई लालटेन प्रक्षेपी साधन है, श्यामपट्ट प्रक्षेपी साधन है और श्वेतपट्ट प्रक्षेपी साधन है। तो बताइए चौबीसवें प्रश्न का सही उत्तर क्या रहेगा? अच्छी तरह से देख लीजिए। प्रक्षेपी साधन या प्रोजेक्टिव जो टीचिंग मटेरियल होते हैं साथियों, वो ए, मतलब कोई भी चीज को दीवार पर या पर्दे पर बड़ा करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर जो जादुई लालटेन है ये कार्य करती है, तो यहाँ पर आपके प्रक्षेपी साधन के अंतर्गत जादुई लालटेन आ जाएगा। सेकंड विकल्प आपके सही है। बाकी मानचित्र, श्यामपट्ट, श्वेतपट्ट तीनों ही अप्रक्षेपी साधनों के अंतर्गत आएंगे। किनके अंतर्गत? अप्रक्षेपी साधनों के अंतर्गत आएंगे मानचित्र, श्यामपट्ट, श्वेतपट्ट। और जादुई लालटेन किसके अंतर्गत आएगी? प्रक्षेपी साधन के अंतर्गत आ जाएगी। सेकंड विकल्प सही रहेगा। अब आज का अंतिम और 25वां प्रश्न देख लेते हैं। हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए देख लेते हैं अंतिम और 25वें प्रश्न को। छात्र द्वारा अर्जित ज्ञान के परीक्षण हेतु आवश्यक है वाद विवाद आवश्यक है, प्रश्नोत्तर आवश्यक है, मूल्यांकन आवश्यक है और प्रतियोगिता आवश्यक है। तो देखो छात्रों, छात्र द्वारा अर्जित ज्ञान का आपको क्या करना है? परीक्षण। तो साथियों परीक्षण वाद विवाद के माध्यम से, प्रश्नोत्तर या प्रतियोगिता से नहीं बल्कि मूल्यांकन से किया जाता है। तो यहाँ पर छात्र द्वारा अर्जित ज्ञान के परीक्षण हेतु मूल्यांकन आवश्यक है। ये टेस्ट आज का आपका पूरा हुआ साथियों। मिलते हैं अब अगली क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बहुत बहुत एक बार आपको पुनः धन्यवाद।